Hello and good morning all of you. How are you today? Fine. Okay, today we are going to learn subject math class seven. Okay, class seven की मैथ की बुक पढ़नी है। आ, हमने चैप्टर हम चैप्टर फाइव में आए हैं ना लेट्स प्रैक्टिस फाइव पॉइंट थ्री हमने वन टू फोर जो है कंप्लीट कर लिया है। अब मैं आपको फाइव सिक्स सेवन और एट को जो है आपको डील करके बताती हूँ ओके चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है आपका सो दैट ठीक है? आपको राइट हैंड साइड दिया है और लेफ़्ट हैंड साइड दिया है। सॉरी लेफ़्ट हैंड साइड दिया है और राइट हैंड साइड दिया है ना? तो आपको इसको देखना है कि ये इक्वल है या नहीं है ओके तो चलिए इसको मैं आपको सॉल्व करके बताती हूँ। ये आपका है first question three by seven raise to the power minus three है ना? वोल पावर है फोर तो आपको पता है कि हम क्या करते हैं, जब वो ब्रैकेट में बंद होता है दोनों तो हम इसको क्या कर देते हैं मल्टीप्लाई कर देते हैं ना? तो माइनस थ्री इंटू फोर करेंगे जब हम लेफ़्ट हैंड साइड को तो हमको क्या मिलेगा answer three by seven minus three into four करेंगे तो इक्वल में हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व ओके? और माइनस है तो आपको माइनस का जो है ये सिम्बॉल है उसको आपको लगाना है उसमें, ओके? अब राइट हैंड साइड को आप देखिए सेम इसमें भी है थ्री बाई सेवन दिया है ब्रैकेट बंद है वोल पावर उसका दिया है माइनस थ्री इंटू फोर। यहाँ पे जो अलग अलग दिया था उसको यहाँ पे सीधा वो इंटू कर दिया है। तो इसको भी जब हम सॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिलेगा? Three by seven raise to the power minus twelve है ना? तो आपको क्या मिला? देखिए एल एच एस और आर एच एस क्या है? इक्वल है। दस थ्री बाई सेवन जो है, आपको क्वेश्चन लिखना है कि ये इक्वल है। ओके? इज़ दैट ओके ना? सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ को आपको सॉरी सेकेंड को भी आपको सेम ऐसे ही आपको बनाना है। ओके क्वेश्चन नंबर फाइव में आपके सिर्फ़ ओनली टू क्वेश्चन हैं फ़र्स्ट एंड सेकंड फ़र्स्ट मैंने आपको डील कर दिया है सेकंड आपको खुद से डील करना है ओके इसमें भी आपका सीधा सीधा जो दिया गया है, उसी को आपको करना है ओके आपको इसमें पता करना है कि ये जो है इक्वल है या नहीं है, ठीक है? क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका दिया है find the value of x ठीक है? आपको एक्स की वैल्यू क्या है ये पता करना है, ठीक है? क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए उसका आंसर आपको क्या करना है। क्वेश्चन दिया है आपका two by three raise to the power minus five into two by three raise to the power minus eleven is equal to by three raise to the power eight into x ठीक है? यहाँ पे कुछ नहीं, इसका मतलब क्या है? इंटू है eight into x eight x okay multiply जब रहता है है ना? और जब हमारा बेस सेम रहता है तो हम क्या करते हैं? एक्सपोनेंट्स को प्लस कर देते हैं, है ना? और डिवाइड रहता है तो एक्सपोनेंट्स को हम माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि बेस जो है two by three and two by three same okay? तो आपको यहाँ पे इंटू दिया गया है तो आप इसके एक्सपोनेंट्स को क्या कर दोगे? प्लस कर दोगे। तो प्लस जब आप करोगे तो देखिए आप इसको कैसे लिखोगे? Minus five plus minus eleven, क्योंकि आपको ये निगेटिव में दिया गया है है ना? तो आप इसको कर लिए माइनस इलेवन, ओके? आपको ये पता होना चाहिए कि प्लस एंड माइनस का इंटू जब हम करते हैं तो माइनस होता है, प्लस एंड प्लस का जब हम इंटू करते हैं तो प्लस होता है, माइनस इंटू माइनस का जब हम करते हैं तो प्लस होता है। ओके, तो यहाँ पे क्या हुआ है देखिए, प्लस एंड माइनस क्या हो गया है, माइनस हो गया है, ठीक है। तो जब आप इलेवन में से, और एक चीज़ है, सेम जो सिंबल होते हैं उनको हम जोड़ते हैं, ठीक है, और जब सिंबल सेम नहीं होते हैं तो उसको हम माइनस करते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या मिल रहा है, minus five minus sorry plus minus eleven, है ना। आपने क्या किया इसको, माइनस फाइव प्लस और माइनस का जब आप इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा और ये इलेवन हो जाएगा, हो गया। अब क्योंकि ये जो है सेम सिंबल है, मैंने कहा आपको कि सेम सिंबल को जोड़ा जाता है, प्लस किया जाता है, और जो सेम नहीं होता है उसको हम माइनस करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस फाइव और माइनस इलेवन है तो हम इसको क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। तो इलेवन और फाइव को जब हम काउंट करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा, ठीक है। अब इसमें हमको माइनस का सिंबल आप क्यों लगाए हैं, क्योंकि इलेवन जो है क्या है आपका बिग है, और जो बिग नंबर होते हैं उसमें जो जो सिंबल लगा होता है वो सिंबल हम यहाँ पे लगाते हैं। Okay, is equal eight x. Okay, अब यहाँ पे देखिए एट एक्स जो है इंटू में है। आपको पता है कि जब हम इसको एक्सचेंज करते हैं, है ना, लेफ्ट हैंड साइड में दिया गया है, इसको राइट हैंड साइड में दिया गया है, अगर मैं इसको लेफ्ट हैंड साइड में लाती हूँ तो ये क्या हो जाएगा, एट इंटू एक्स है तो एट जो है वो आपका डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन बाई एट। तो एट वन जा एट एंड एट टू जा सिक्सटीन। तो आपको ए एक्स का जो है वैल्यू क्या मिल गया, माइनस टू, ठीक है, क्योंकि सिक्सटीन आपका निगेटिव है, माइनस में है। Is that okay? I repeat, आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया गया है आपको ये समझना है कि यहाँ पे देखिए जो बेस है वो सेम है, तो बेस अगर सेम होता है तो हम मल्टीप्लाई दिया है तो हम एक्सपोनेंट्स को क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं। नीचे आप सॉरी इज इक्वल आपका दिया गया है राइट हैंड साइड में two by three raise to the power eight x दिया गया है। अब आपको यहाँ पे देखिए base are equal, two by three two by three दोनों right hand side and left hand side में बेस जो है क्या है, इक्वल है। Thus on comparing the exponents, अब हम कंपेयर किसको करेंगे, एक्सपोनेंट्स को कंपेयर करेंगे। ओके, तो हमने एक्सपोनेंट्स को जो है नीचे लिख लिया है, minus five plus minus eleven And is equal eight x okay two by three and two by three base जो है उसको हमने छोड़ दिया है, हम इसको सिर्फ कंपेयर कर रहे हैं क्योंकि हमको एक्स की वैल्यू चाहिए ओके अब हमने इसको जोड़ लिया है, प्लस कर लिया है, फिर एट एक्स हो गया, इधर इज इक्वल में आपको सेम लिखना है। एट हमने एक्सचेंज किया राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड लिखा है, तो क्योंकि ये इंटू में है तो ये डिवाइड में हो गया है, अगर डिवाइड में होता तो वो इंटू में हो जाता ओके एक्स का मान जब हम एक्स की वैल्यू जब हम निकालते हैं तो हमको क्या मिलता है, minus sixteen by eight is equal x, तो एट वन जा एट एंड एट टू जा सिक्सटीन, तो एक्स का वैल्यू हमको क्या मिला, माइनस टू मिला, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन आपका उसी में देखिए, eleven by thirteen raise to the power three into eleven by thirteen raise to the power minus six is equal eleven by thirteen two x minus one, ठीक है। अब इसमें भी देखिए यहाँ पे बेस जो है आपको क्या दिया गया है, सेम दिया गया है, तो आप जो है एक्सपोनेंट्स को प्लस कर दोगे, है ना, और राइट हैंड साइड आप जो है सेम वैसे ही लिख दोगे। बेस आर इक्वल आपका राइट हैंड साइड में भी है, लेफ्ट हैंड साइड में भी है ना, eleven by thirteen, eleven by thirty जो है आपका बेस है और ये इक्वल है, इसलिए आप क्या करोगे, एक्सपोनेंट्स को कंपेयर करोगे, ठीक है। तो ऑन कंपेयरिंग द एक्सपोनेंट्स, तो सेम कंडीशन आपका जो मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में बताया सेम वही आपका इसमें भी हो जाएगा। आपको पता है थ्री प्लस माइनस सिक्स यहाँ पे दिया गया है is equal to x minus one. मैंने आपको क्या बोला था, प्लस एंड माइनस अगर हम इंटू करते हैं तो माइनस मिलता है, प्लस एंड प्लस करते हैं इंटू तो प्लस मिलता है, माइनस इंटू माइनस करते हैं तो प्लस मिलता है, ओके। तो प्लस इंटू माइनस यहाँ पे क्या हो गया, माइनस हो गया, ठीक है। तो three minus six is equal, right hand side आपने उतार लिया सेम टू सेम, एंड इसको आपको माइनस करना है, तो सिक्स में से आपने थ्री को अगर माइनस किया तो आपके पास आंसर क्या बचा, थ्री। आपने इसमें माइनस का सिंबल क्यों दिया, क्योंकि जो है थ्री और सिक्स में सिक्स बड़ा है और सिक्स का सिंबल माइनस है और थ्री का जो सिंबल है वो प्लस है, है ना। आपने राइट हैंड साइड फिर से वैसे का वैसे लिख लिया। अब जो है आपने माइनस वन दिया है उसको आपने राइट हैंड साइड में जो है उसको आपको लेफ्ट हैंड साइड में करनी है, ओके। तो माइनस वन इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। हाँ, एक चीज़ आपको याद रखनी है कि डिवाइड जो है इंटू में हो जाता है और इंटू जो है डिवाइड में ही बदलता है, ठीक है, और प्लस जो है माइनस में ही बदलता है और माइनस जो है प्लस में ही एक्सचेंज होता है। आप प्लस को डिवाइड में या डिवाइड को माइनस में ऐसा एक्सचेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आ, इसको आपको मेमोराइज कर, मेमो में रखना है अपने कि आप जो है प्लस को माइनस में या माइनस को प्लस में ही डिवाइड करोगे, सॉरी एक्सचेंज करोगे, और इंटू को आप और डिवाइड है उसको आप एक दूसरे में एक्सचेंज करोगे, ठीक है। ये आपका ऐसे इस तरीके से अल्टरनेट नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब आप इसमें माइनस थ्री, यहाँ पे माइनस वन है तो आपने उसको राइट हैंड साइड से आपने उसको लेफ्ट हैंड साइड में लिया, इसलिए आपने इसको इसका सिंबल चेंज कर दिया, वो माइनस था जो वो प्लस हो गया, ओके। अब आपको मैंने आपको बताया कि प्लस एंड माइनस जो है हम इंटू करते हैं या प्लस करते हैं क्या हो जाता है, माइनस होता है, है ना।
सॉरी माइनस करते हैं हाँ। तो माइनस थ्री में प्लस वन को अगर हम करते हैं सॉल्व तो आपको क्या मिला? माइनस टू मिला, ओके। जैसा आपने इसमें किया कि इसमें आपने सिंबल माइनस क्यों लगाया, क्योंकि जो आपका बिग नंबर है वो आपका माइनस में है। इसमें भी सेम यही कंडीशन है, आपने यहाँ पे माइनस इसलिए लगाया क्योंकि जो थ्री है वो माइनस में है, okay. Is equal to x. अब एक्स की वैल्यू अगर हमको निकालनी है तो यहाँ पे टू एक्स लिखा हुआ है, इस टू को भी हमको एक्सचेंज करना है, अल्टरनेट करना है, ठीक है, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड ले जानी है। तो इंटू में है तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, है ना। You know that मैंने आपको ये बताया कि प्लस जो है माइनस में एक्सचेंज होता है, माइनस प्लस में एक्सचेंज होता है, ठीक उसी तरीके से डिवाइड जो है आपका मल्टीप्लाई में चेंज होता है और मल्टीप्लाई आपका डिवाइड में चेंज होता है। क्योंकि यहाँ पे टू इंटू एक्स जो है मल्टीप्लाई में है, इसलिए आप उसको जब अल्टरनेट करोगे, जब आप उसको एक्सचेंज करोगे, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड लाओगे तो वो आपका डिवाइड में हो जाएगा। तो minus two by minus sorry minus two by two in is equal x. आपने टू वन जा टू और टू वन जा टू आपने क्रॉस कर दिया तो आपको यहाँ पे आंसर मिला minus one is equal x. तो आपको एक्स की वैल्यू क्या मिल गई, x is equal to minus one. Okay, चलिए नेक्स्ट आपको देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। आपको इसको जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ठीक है, मैंने आपको फर्स्ट और सेकंड आपको डील कर दिया है, आप थर्ड और फोर्थ जो है खुद से डील करेंगे और कॉपी में उसको बना के व्हाट्सअप में सेंड करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। By what number should two by five raise to the power minus two be divided that the quotients may be equal to five. ठीक है, आपको वो नंबर निकालना है जिसको हम डिवाइड करते हैं तो हमको जो है फाइव के इक्वल ये होना चाहिए। ओके, चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। चलिए let the rational number x, हमको क्या निकालना है, नंबर्स निकालने हैं ना, तो कौन सा नंबर निकालना है हमको, एक रेशनल नंबर निकालना है। तो हम यहाँ पे सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल ये करेंगे, let the rational numbers is equal x. Okay, आपको क्या क्या दिया गया है, टू बाई फाइव एंड उसका raise to the power minus two divided बोल रहा है, डिवाइडेड बाई वो नंबर आपको नहीं दिया गया है तो आप उसको एक्स से डिवाइड करोगे इज इक्वल फाइव। आपको किसके इक्वल में चाहिए, वो फाइव के इक्वल में चाहिए। ओके, क्योंकि क्वेश्चन आपका बोल रहा है by what number, by what number should two by five, ये आपको नंबर मिला है और फाइव के इक्वल है और आपको ये एक्स जो है इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। ओके, यहाँ पे देखिए टू बाई फाइव Raise to the power minus two दिया है, क्योंकि ये आपका निगेटिव में है, है ना, माइनस में है, तो आप इसको क्या करोगे, एक्सचेंज करोगे। तो आप एक्सचेंज करोगे किस लिए, जो आपको माइनस में दिया गया है, निगेटिव में दिया गया है, उसको आपको क्या करना है, पॉजिटिव करना है। और आप पॉजिटिव करने के लिए क्या करते हैं, डेनोमिनेटर को न्यूमिनेटर में और न्यूमिनेटर को डेनोमिनेटर में एक्सचेंज कर देते हैं, कर देते हैं। तो यहाँ पे जब आप एक्सचेंज करते हो तो टू बाई फाइव जो है वो एक्सचेंज होके पलट के क्या हो जाता है, फाइव बाई टू हो जाता है, है ना। और जो है आपका ये निगेटिव जो एक्सपोनेंट्स है वो आपका पॉजिटिव हो गया, divided by x is equal five. अब आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया है, five by two whole power, sorry raise to the power two divided by five. Okay, यहाँ पे ये जो है मल्टीप्लाई में हो गया है, इसके लिए यहाँ पे आके क्या हो गया, ये डिवाइडेड में हो गया है, ठीक है। अब x is equal to, जब आप इस डिवाइड का सिंबल चेंज करते हो तो क्या हो जाता है, आपको यहाँ समझना है कि इसका न्यूमिनेटर फाइव है और डेनोमिनेटर जो है क्या है, वन है। तो जब आप डिवाइड का सिंबल चेंज करते हो, मल्टीप्लाई में करते हो, तो क्या हो जाता है, ये एक्सचेंज हो जाता है न्यूमिनेटर डेनोमिनेटर में, और डेनोमिनेटर जो है क्या हो जाता है, न्यूमिनेटर बन जाता है। तो फाइव बाई वन है तो वो क्या हो गया, वन बाई फाइव हो गया। ओके, अब यहाँ पे देखिए five raise to the power two and two raise to the power two है ना, तो आपको फाइव टू टाइम्स है और टू टू टाइम्स है, है ना। तो फाइव जो है आपने टू टाइम्स लिख लिया एंड टू को आपने टू टाइम्स लिख लिया, है ना। देखिए मैंने यहाँ पे किया है into one by five. Okay, five one जा फाइव एंड फाइव वन जा फाइव हुआ। यहाँ पे आपके पास ऊपर में क्या बचा, फाइव इंटू वन, और नीचे आपका डेनोमिनेटर में क्या बचा, टू इंटू टू बचा है। आप इसको करेंगे फाइव वन जा फाइव एंड टू टू जा फोर, तो आपका आंसर क्या हो गया, फाइव बाई फोर जो है आपका आंसर हो गया। Is that okay. Question number eight आपका दिया है by what number should, same आपको यही करना है, जहाँ पे two by five raise to the power minus two लिखा है आपने, वहाँ पे आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर एट में minus three by two raise to the power minus three divided by x is equal, equal किसके होने चाहिए बोलना है क्वेश्चन नंबर एट में फोर बाई ट्वेंटी सेवन, ठीक है, और उसका रेस्ट टू द पावर है माइनस टू, ठीक है। आप एक्सपोनेंट्स जो है माइनस है उसको प्लस में करोगे तो आप उसको अल्टरनेट कर दोगे, ठीक है, डेनोमिनेटर को न्यूमिनेटर में, न्यूमिनेटर को डेनोमिनेटर में कर दोगे, और सेम इसी तरीके से आप उसको सॉल्व करोगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर एट जो है आपको अपने से सॉल्व करना है, ठीक है। इसमें मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फाइव बताया, so that first and second मैंने आपको दोनों डील कर दिया है। Question number six find the value of x, मैंने question number first and second आपको डील किया है, थ्री एंड फोर आपका होमवर्क है। ओके, ये आपको अपने से डील करना है।
क्वेश्चन नंबर सेवन मैंने आपको डील किया है और क्वेश्चन नंबर एट जो है आपके सेवन के जैसा बनेगा, ठीक है। सेम आपको सेवन जैसा है वैसा ही आपको एट को बनाना है और आपका ये होमवर्क है, आप इसको सबमिट करिएगा व्हाट्सएप ग्रुप में। ओके, अभी के लिए थैंक यू।